हेलो फ्रेंड्स, देखिए मेरा खुद का नर्सरी है, मैं नर्सरी का काम करता हूँ और मेरा नाम Krishna Kushwaha है, मैं ग्राम गिजवार से हूँ। बहुत से लोग चंदन के पौधे, पौधों की पहचान नहीं कर पाते हैं, जैसे कि मलियागिरी चंदन बहुत ऊँचा चंदन माना जाता है हमारे हिंदू समाज के मुताबिक, और इस चंदन की रेट भी बहुत ज़्यादा है, इसकी लकड़ी बहुत कीमती हुआ करती है। तो आइए हम आपको चंदन की पहचान कराते हैं। तो भाइयों, ये आप जो चंदन देख रहे हैं, है ना, इस चंदन को आप जब नर्सरी में जाते हैं तो इसको बोलते हैं कि ये मलियागिरी चंदन है, मलियागिरी चंदन है, जबकि भाइयों ये मलियागिरी चंदन नहीं है, ये शिव चंदन है। और आप मलियागिरी चंदन के नाम पर हज़ारों रुपए फेंक देते हैं, जबकि एक दाना, सिर्फ एक दाना लगा देते हैं और उसका उपज हो जाता है और उसका आप पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये दे देते हैं। तो आप ग्राम गिजवार जिले सीधी मध्य प्रदेश से हमारे यहाँ से इस चंदन का पौधा आप सिर्फ टू सिर्फ सौ रुपये में ख़रीद सकते हैं, वो भी बहुत सस्ता। आइए हम आपको इसको शिव चंदन कहते हैं। आइए हम आपको एक और चंदन की पहचान करा देते हैं। पौधा बहुत बड़ा होने के कारण मैंने उसका पत्ता तोड़ के लाया है, जो इसे कहते हैं रक्त चंदन, इसे कहते हैं रक्त चंदन। ये हमारे पास झाड़ लगे हुए हैं, सो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। इसे कहते हैं रक्त चंदन। ये ज़्यादा महंगा नहीं है, ये मार्केट में इसका ज़्यादा रेट नहीं हुआ करता है, है ना। आइए हम अब आपको दिखाते हैं मलियागिरी चंदन, जिसे आप लोग मलियागिरी चंदन बोलते हैं, है ना। शिव चंदन लेकर आप बोलते हैं मलियागिरी चंदन। आइए हम आपको मलियागिरी चंदन के बारे में दिखाते हैं। तो आप अगर मलियागिरी चंदन खरीदना चाहते हैं तो इसे कहते हैं मलियागिरी चंदन। ये है मलियागिरी चंदन, ये असली मलियागिरी चंदन है। इसमें सांप, जब ये बहुत बड़ा हो जाएगा, इसमें खुशबू आने लगेगी, तो इसी में सांप रहते हैं, इसी पौधे में सर्प लोग मतलब रहते हैं। तो आप इसी पौधे को ख़रीदें और ज़्यादा फालतू पैसे ना दें और बेवकूफ़ ना बनें। तो अगर आपको हमारी ये छोटी सी जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारे मस्ती मस्ती चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद, जय भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय श्री राम।